में है Texmaco rail and engineering, Finolex pipes और TCNS Clothing, तीनों शेयर्स पर आपको नजर रखनी है। टेक्समाको रेल करीब 9% तक की तेजी। कल के सेशन से हम देख रहे हैं रेलवे स्टॉक्स में अच्छी मजबूती नजर आ रही है। कॉन्जिक्यूटिव थर्ड सेशन है जबकि इस स्टॉक में अच्छी मजबूती के बीच कामकाज 15% तक की बढ़त यहां पर देखी जा चुकी है। 26 अगस्त के बाद biggest weekly gains Texmaco rail के स्टॉक में इस हफ्ते नजर आए हैं। इसके अलावा फिनोलेक्स पाइप 7% की तेजी यहां पर दिख रही है। ट्रेडिंग वैल्यू अगर देखें 5x है अपने 20 डे एवरेज से, अच्छी मजबूती के बीच ये स्टॉक भी ट्रेड करता हुआ। और TCNS Clothing में 9% तक की बढ़त है और इस बढ़त के पीछे की वजह क्या है ये सबसे पहले जानते हैं और ये बताने के लिए हमारे साथ शरद जुड़ गए हैं। शरद, TCNS Clothing 9% की तेजी, अच्छा एक्शन यहाँ पर दिख रहा है, कुछ खबरें भी हैं, न्यूज फ्लोज हैं जिसके चलते ये एक्शन नजर आ रहा है। बताएं ग्रोथ ट्रिगर्स क्या हैं?
जी बिल्कुल, और ये हमारा ET Now Swadesh का एक्सक्लूसिव था और हमने ब्रेक की थी स्टोरी अक्टूबर 12 को। और यहाँ पे जो स्टोरी थी कि TCNS Clothing के जो प्रमोटर्स हैं और उनके जो पीई इन्वेस्टर है वो अपनी स्टेक बेच सकते हैं और उसमें पोटेंशियल सूटर्स में आपके रिलायंस रिटेल है, ट्रेंट है, ABFRL है और नायका भी है। और ये हमने पहले ही एक महीने पहले रिपोर्ट कर दिया था ET Now Swadesh में। और अब देखा जाए तो अगर प्रमोटर की वैल्यूज़ देखें तो उनका लगभग 32% स्टेक है जिसका वैल्यू 1200 करोड़ रुपए का आता है। और जो पी इन्वेस्टर है वैगनर करके उनका नाम है, वहाँ पे 29% स्टेक है, उनका लगभग 1000 करोड़ रुपए का रहेगा। ऑफकोर्स ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि TCNS Clothing जो है कि वुमेंस की एथनिक वेयर ब्रांड की कंपनी है और जो डब्लू या ऑरेलिया जैसे ब्रांड्स हैं उस पर फोकस करती हैं। इनके डिस्ट्रीब्यूशन आंकड़े भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट एक्विजिशन टारगेट इसीलिए है क्योंकि एक हाई मार्जिन बिजनेस है, इनकी जो ब्रांड रिकॉल है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है और जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है, जिस तरह मान्यवर की डिस्ट्रीब्यूशन देखिए वैसे इनकी भी मान्य जो है डिस्ट्रीब्यूशन देखने मिली, तो इसके कारण एक अच्छा एक्विजिशन टारगेट हो जाता है। और भारत के अगर एथनिक वेयर मार्केट के बारे में बात करें तो मार्केट साइज 20 बिलियन डॉलर का है, जिसमें से 93% वुमेन सेगमेंट के लिए है। और ओवरऑल देखा जाए तो 28% जो है ओवरऑल अपैरल मार्केट जो है सिर्फ एथनिक वेयर से आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्विजिशन हो सकता है और हाल ही में ये बस भी कर रहा था, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिगर देखने मिल सकता है आगे जाते हुए।
बिल्कुल, तो काफी इंपॉर्टेंट ट्रिगर है आज कंपनी के लिए और इस वजह से हम देख रहे हैं कि शानदार तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। बहुत बहुत शुक्रिया शरद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो रिलायंस और नायका के प्रमोटर्स का हिस्सा खरीदने में दिलचस्पी की खबर निकल कर आ रही है। कुछ सम, दिन पहले यहाँ पर कंपनी के नतीजे भी आए, उसके बाद हमने एक गिरावट भी देखी थी, लेकिन आज ये खबर जो है वो ट्रिगर का काम कर रही है और आज देखिए करीब करीब आठ परसेंट ऊपर ये स्टॉक इस वक्त कारोबार कर रहा है। चलिए एक्सपर्ट से भी एक बार राय ले लेते हैं और हमारे साथ नीरव इस वक्त मौजूद है निर्मल बैंग सिक्योरिटी से। Nirav, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। मार्केट में चर्चा करने से पहले एक बार इस पर्टिकुलर स्टॉक पर आपकी राय लेना चाहेंगे। आज ये जो तेजी आई है कैसे देख रहे हैं आप इसको, आ, क्या एंट्री के मौके बन रहे हैं आ, या फिर अभी अवॉइड करना चाहिए और थोड़ा वेट करेंगे?
Yeah <coughs> good afternoon, thank you for having me again. देखिए, uh, मेरे हिसाब से इसमें थोड़ा वेट करना चाहिए। uh, उसका जो 200 डे मूविंग एवरेज है ये स्टॉक का अराउंड 650 के पास में, और लगातार ये स्टॉक वो लेवल uh, अपने 200 डे मूविंग एवरेज से you know selling देखते जा रहा है, रेजिस्टेंस हो गया है एक बहुत बड़ा ये स्टॉक के लिए। तो जब तक ये क्रॉस नहीं होता है ऊपर में तब तक कोई एक बड़ी तेजी नहीं आ सकती ये स्टॉक में। और इंटरडे के पर्सपेक्टिव से भी एक बढ़िया सा ऊपर में वॉल्यूम हो चुका है। देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि यहाँ से 640 650 के तरफ जा सकता है एक से दो दिन में। अगर किसी को 30-40 रुपए के लिए you know बाइंग करना है तो वो कर सकता है, मगर मीडियम टर्म और you know little near term perspective के लिए वेट करना चाहिए 650 का ब्रेकआउट आने के लिए। नीचे में जो स्टॉप लॉस रहेगा 580 का रहेगा for that 20-30 rupees move.
हम्म, तो चलिए TCNS Clothing पर इस वक्त ये राय आपको मिलती हुई काफी अच्छे एक्शन के साथ स्टॉक में ट्रेड हो रहा है और इसी के चलते अगर पोजीशन से इंटैक्ट रखने की राय है, लेकिन न्यू पोजीशंस के लिए थोड़ा सा वेट जरूर करना चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं। Midcap में एक्शन कहाँ पर है, कौन से स्टॉक्स हैं जो कि इस वक्त बजिंग कैंडिडेट्स हैं और कहाँ पर लगार्ड्स है, गिरावट कहाँ हावी हो रही है और कौन से थीम्स आज प्ले आउट हो रहे हैं, शरद से एक बार समझते हैं। शरद, आप बताएँ।
जी बिल्कुल, ब्रॉडर मार्केट्स की बात करें तो इवन स्टीवन से एडवांस डिक्लाइन रेशियो 1:1 पे है। हालांकि अगर थोड़े डिटेल्स में जाए तो सेक्टोरल गेनर्स की बात करें तो बैंकिंग में पीएसयू ले लीजिए, प्राइवेट बैंक्स ले लीजिए, वहाँ पे एक अच्छी बस देखने मिल रही है। और इसके अलावा जो है आप कह सकते हैं थोड़े बहुत रेलवे स्टॉक्स और इंफ्रा स्टॉक्स, इसमें भी बहुत अच्छी बाइंग देखने मिल रही है। और शुगर स्टॉक्स जो आपने पहले कहा था वो भी जो है जो है सेक्टर जो है ट्रेड कर रहे हैं, अच्छा है। रियल्टी और मेटल स्टॉक्स में थोड़ी सी ज़रूर पेन है, लेकिन Midcap Gainers की बात करें तो ऑफकोर्स सबसे पहला TCNS ब्रांड जो है TCNS Clothing है। इसके अलावा रेलवे स्टॉक्स में RVNL है जो आप ऑफकोर्स अपना ऑल टाइम हाई लेवल्स भी टच किया है। फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज भी one of the top gainers है और बैंकिंग स्पेस से यूनियन बैंक है जो चार पाँच परसेंट के ऊपर ट्रेड करी है। Midcap Loosers की बात करें तो Apollo Tyres में जो सेलिंग लगातार दूसरे दिन देखा जा रहा है और ऑफकोर्स उनकी जो कमेंट्री आई है वो भी उतनी स्ट्रांग नहीं आई है और जो मार्जिन में इम्पैक्ट पड़ा उसके कारण टायर कंपनीज ने बहुत weak set of quarterly numbers report किए हैं, स्पेशली जो उनके कामकाजी मुनाफे हैं उसमें। इसके अलावा नायका में भी देख रहे हैं कि सेलिंग का प्रेशर जो है जारी है और न्यू एज स्टॉक में देखे ट्रैक में तो पेटीएम इसमें आ चुका है इस लिस्ट में। और इसके अलावा मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर यहाँ पे भी डेवलपमेंट्स आ रही है कि कुछ रेट्स हुए इनकम टैक्स के, तो एक डेवलपिंग स्टोरी है, तो इनके कारण जो है Midcap Space में यहाँ पे बिकवाली देखने मिल रही है। एक इंपॉर्टेंट सेक्टर है जो मैं पॉइंट आउट करूंगा, ऑफकोर्स हमने रेलवेज़ के बारे में बात करी, लेकिन जो इंफ्रा सेक्टर है वो भी फोकस में रहेगा। और जो है ministry of road and transport highways जो है नितिन गडकरी जी ने भी कल इंपॉर्टेंट बयान दिया था कि NHAI जो है उनको डेट लेवल्स जो है और जो है इम्प्रूव वो करने वाले हैं और कोई भी प्रोजेक्ट जो है लॉस मेकिंग नहीं है। तो बहुत पॉजिटिव कमेंट्री आ रही थी इंफ्रा स्पेस पर, और उसके कारण एक रब ऑफ इफेक्ट देखने मिल सकता है। और आप देख रहे हैं हुडको ले लीजिए जो टॉप गेनर है Nifty 500 इंडेक्स का, इसके अलावा GR infra projects, PNC infra, KNR construction, ये सारे जो आपके कंस्ट्रक्शन स्टॉक्स हैं, इंफ्रा रिलेटेड स्टॉक्स हैं, वो दिन के ट्रेड में आज बहुत स्ट्रांगली बस कर रहे हैं और वॉल्यूम्स में भी एक अच्छी पिकअप देखने मिल रही है।
बिल्कुल, तो यहाँ पर इनफैक्ट इंफ्रा स्टॉक्स लगातार दो सेशन से हम देख रहे हैं और रब ऑफ इफेक्ट है जिस तरह से शरद बता रहे हैं, नितिन गडकरी जी का बयान भी है और रोड एंड कंस्ट्रक्शन में लगातार फोकस भी है, चाहे फिर हुडको, जीआर इंफ्रा, पीएनसी इंफ्रा, केएनआर जैसे स्टॉक्स हो। कल एनसीसी का स्टॉक, नागार्जुना कंस्ट्रक्शन कंपनी भी काफ़ी अच्छा चला था। एक बार Nirav, road and infra stocks पर आप अपना आउटलुक बताएं, क्योंकि इंफ्रा स्पेस में लगातार एक्शन हम देख रहे हैं और आज Midcap इंफ्रा स्टॉक्स में काफ़ी अच्छी तेजी है। हुडको सबसे आगे करीब 12% की बढ़त के साथ।
या देखिए, एक बहुत ब्रॉड बेस्ड रैली है आ, आ, इन सेक्टरों में, आपने एकदम सही पकड़ा है। तो आ, काफ़ी सारे स्टॉक्स बस कर रहे हैं, पर at this point of time अगर मुझे कोई एक या दो स्टॉक पिक करने हो ये पूरे स्पेस में, तो मेरे हिसाब से एक डीबीएल एक स्टॉक है दिलीप बिल्डकॉन, जो मुझे बहुत बढ़िया लगता है। बहुत बढ़िया कंसोलिडेशन किया हुआ है ये स्टॉक ने और उसके बाद एकदम ही तैयार है स्टॉक ऊपर में अराउंड 300, 320 तक जाने के लिए। यहाँ से अच्छा मोमेंटम आ सकता है, प्लस डाउनसाइड एकदम मिनिमम लगता है यहाँ से 215 के आसपास का। तो ये एक स्टॉक आप ज़रूर ले सकते हैं, बढ़िया कंपनी भी है और टेक्निकली बहुत बढ़िया लेवल पे है at this point of time. दूसरा आपने जो बोला हुडको, हुडको में आज वॉल्यूम्स बहुत ही बढ़िया हुए हैं और एक राउंडिंग फॉर्मेशन का ब्रेकआउट आया है, तो ये दोनों ही स्टॉक जो है ये स्पेस में बहुत बढ़िया लगते हैं। ऊपर में अराउंड यू नो पॉसिबिलिटी है अराउंड 55 से 60 के लेवल्स दिख सकते हैं हुडको में। 42 का आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो, ऐसे बाय कर सकते हैं। और लार्जर कैप अगर you know देखें, probably you know related to this space L N T और भेल, वो भी मुझे बहुत बढ़िया लगते हैं। तो at this point of time ये स्टॉक्स आप you know बाय कर सकते हैं।